वागे सुर्ध हम सरकार ने सही कहा है कि जिस प्रकार से हवस का पुजारी नाम दिया जाता था सोसल पे, पिक्चरों में, और भी जगहों पे, हवस का मुल्ला क्यों नहीं? जबकि पूरे देश में, देखिए किस प्रकार से, छोटे-छोटे बच्यों के साथ बलातकार की घटना मुल्ला जी कर रहे हैं तो हवस की मुल्ला क्यों नहीं? हवस का पुजारी ही सिर्फ क्यों? सिर्फ सनातन को ही टारगेट क्यों? सनातन को भदनाम करने की साजिस क्यों? सनातन की उप्रती लोगों के मन में घिरना भरना क्यों? ये साजिस है और इसके नाते हिंदों को जागरुक होने की जरुवत है